हाय हेलो दोस्तों, उपस्थित हूँ एक नया वीडियो लेकर। आज हम आपको KYC के बारे में बताएंगे। KYC क्या होता है और ये खासकर बैंकों में या किसी company में क्यों ज़रूरी होता है। हर एक पॉइंट को छूने की कोशिश करेंगे जिससे आपसे कोई जानकारी KYC के बारे में ना छूटे, क्योंकि बैंकिंग में KYC का प्रॉब्लम कई बार झेलना पड़ता है। तो आइए चलते हैं सीधे वीडियो पर। KYC बैंकिंग और फाइनेंस के क्षेत्र में इस्तेमाल होने वाला प्रचलित टर्म है। KYC का full form know your customer होता है, जिसका हिंदी में अर्थ अपने ग्राहक को पहचानना होता है। बैंक या कोई company आपका पहचान KYC के जरिए करती है। इस प्रक्रिया में आपसे कुछ डॉक्यूमेंट मांगा जाता है। ये डॉक्यूमेंट ही आपका KYC कहलाता है। आइए अब हम जानते हैं कि bank या कोई company कब हमसे डॉक्यूमेंट की मांग करती है। जब हम नया bank account खुलवाते हैं, म्यूचुअल फंड अकाउंट ओपन करवाते हैं, bank लॉकर्स या ऑनलाइन का म्यूचुअल फंड खरीदते हैं, तब इन कागजातों को देना पड़ता है। इसके अलावा जब हम अपना सिम कार्ड लेते हैं और अपनी पहचान के लिए अपना आधार कार्ड वेरीफाई करवाना होता है, इस प्रक्रिया को भी KYC ही कहते हैं। और एक बात बता दूं, अगर आपका अकाउंट निष्क्रिय हो गया है तो bank आपका जो डोरमेंट अकाउंट है उसको फिर से चालू करने के लिए आपके अकाउंट को KYC करता है, जिसमें आपको डॉक्यूमेंट मांगा जाता है। KYC में कौन कौन से पहचान पत्र जरूरी हैं उसके बारे में बता दूं कि आप उसमें आप कौन कौन से कागज़ वैलिड होते हैं। पासपोर्ट, ड्राइविंग लाइसेंस, मतदाता पहचान पत्र, पैन कार्ड, आधार कार्ड। आपको इनमें से कोई एक दस्तावेज अपनी पहचान को सत्यापित करने के लिए देना आवश्यक रहता है। यदि इन दस्तावेजों के साथ आपके पते का विवरण भी हो तो इस पते को प्रमाण मान लिया जाएगा। यदि आप अपने निवास स्थान के सही पते का प्रमाण नहीं दे पाते हैं तो आपको इस संबंध में अन्य वैधानिक दस्तावेज देने आवश्यक रहते हैं, जिसमें आपका पता प्रमाणित किया हो। तो पते के संबंध में कौन कौन से प्रमाण दिए जाते हैं इसके बारे में बता दूं। उपभोक्ता बिल जैसे टेलीफोन का बिल, बिजली या गैस का refilling bill, passport, bank account statement जो मेल के द्वारा भेजा गया हो, राशन कोड, राशन कार्ड इत्यादि। ये सभी कागजात आपको पते के प्रमाण के रूप में आप दे सकते हैं। अब चलते हैं कि KYC क्यों ज़रूरी है। चाहे आप कहीं भी bank में आप अकाउंट ओपन करवाते हैं या किसी company में इसका जो ज़रूरत होता है तो क्यों ज़रूरत होता है, आइए बताते हैं आपको पॉइंट बाय पॉइंट। bank और वित्तीय संस्थाओं के लिए KYC का बहुत ही महत्व है, क्योंकि इस विधि के द्वारा व्यक्ति के आवेदन और उसके पहचान को सुनिश्चित कर लेते हैं। इस बात से आश्वस्त हो जाते हैं कि जो भी दस्तावेज दिए गए हों वे वास्तविक हैं। ऐसे कई प्रकरण हुए हैं जिसमें धोखाधड़ी और जालसाजी कर अकाउंट से पैसे निकाल लिए जाते हैं। यदि आवेदन आवेदक का पहचान सुनिश्चित हो जाता है तो जालसाजी की संभावना कम हो जाती है और इसे रोका भी जा सकता है। अतः आप अगर किसी bank में अकाउंट खुलवाने की इच्छा रखते हैं तो आपको KYC का अनुपालन करना जरूरी होता है। KYC कैसे भरना है, उसका फॉर्म कैसे आता है, पूरा डिटेल्स अगले वीडियो में बताया गया है, जिसका लिंक नीचे दिया गया है, आप देख सकते हैं। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। धन्यवाद।